नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विवेक और आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel current affairs by Ravi पर। तो आज की वीडियो में फ्रेंड्स जनवरी और फरवरी मंथ के टॉप 500 current affairs क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड 2021 से किस देश को सम्मानित किया गया है? सही आंसर है डेनमार्क देश को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है, मिसेज इंडिया गैलेक्सी 2021 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर है निकिता सोकल ने जीता है। नेक्स्ट है, विश्व हिंदी दिवस 2022 कब मनाया गया है? सही आंसर है 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस 2022 मनाया गया है। ममता बियॉन्ड 2021 पुस्तक को किसने लिखा है? सही आंसर है जयंत घोषाल ने इसे लिखा है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए में शामिल होने वाला 102वां देश कौन सा बना है? तो इस सूची में 102वां देश बनने वाला देश है एंटीगुआ और बारबुडा। नेक्स्ट है, UiPath automation excellence awards 2021 में किस बैंक ने जीता है? सही आंसर है साउथ इंडियन बैंक ने जीता है। तो साउथ इंडियन बैंक ने UiPath automation excellence award 2021 में जीता है। प्रतिष्ठित साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 से कितने भारतीय लेखकों को सम्मानित किया गया है? तो प्रतिष्ठित साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 में 20 लोगों को सम्मानित किया गया है, 20 भारतीय लेखकों को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया की सबसे लंबी मेट्रो लाइन किस देश में शुरू हुई है? तो सबसे लंबी मेट्रो लाइन शंघाई यानी कि चीन देश में शुरू हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्वजनिक शौचालय की स्थिति सुधारने के लिए राइट टू पी अभियान कहाँ शुरू किया गया है? सही आंसर है नागपुर यानी कि महाराष्ट्र राज्य में। और आपको बता दूं फ्रेंड्स कि जनवरी मंथ की current Affairs की eBook लॉन्च हो चुकी है, तो आप उसे बाई कर सकते हो। इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, भारतीय कॉरपोरेट मामलों के संस्थान आईआईसीए के नए महानिदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बने हैं? सही उत्तर है प्रवीण कुमार बने हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और सीईओ कौन बने हैं? सही आंसर है वी के त्रिपाठी। तो वी के त्रिपाठी रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और सीईओ बने हैं। नेक्स्ट है, 1 जनवरी 2022 को रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो डीआरडीओ ने अपना चौंसठवां स्थापना दिवस 1 जनवरी 2022 को मनाया है।
सौ दिवसीय पढ़ाई अभियान पढ़े भारत का शुभारंभ किसने किया है? सही आंसर है धर्मेंद्र प्रधान ने किया है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बारबाडोस में भारत के नए उच्चायुक्त कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है एस बालचंद्रन। तो एस बालचंद्रन बारबाडोस में भारत के नए उच्चायुक्त नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट है, बिहार के नए मुख्य सचिव कौन बने हैं? सही आंसर है आमिर सुबहानी। तो बिहार के नए मुख्य सचिव चीफ सेक्रेटरी आमिर सुबहानी बने हैं। नेक्स्ट है, आठवीं बार अंडर 19 क्रिकेट एशिया कप 2021 का खिताब किस टीम ने जीता है? सही आंसर है भारत देश की टीम ने। भारतीय तटरक्षक इंडियन कोस्ट गार्ड का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है वीरेंद्र कुमार पठानिया को। किस भारतीय कंपनी ने ब्रिटेन की बैटरी बनाने वाली कंपनी फेराडियन का अधिग्रहण किया है? सही आंसर है Reliance new energy solar limited ने। अगला क्वेश्चन है, Equitas small finance bank limited के नए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी एमडी एंड सीईओ कौन बने हैं? सही आंसर है वासुदेवन पठानी नरसिम्हन बने हैं। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मेजर ध्यानचंद खेल रत्न विश्वविद्यालय की आधारशिला कहाँ रखी है? सही आंसर है मेरठ में रखी है। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने विश्व रोबोटिक्स नवाचार का केंद्र बनाने के लिए पाँच वर्षीय योजना शुरू की है? सही आंसर है चीन देश ने। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण एनटीसीए की रिपोर्ट के अनुसार 2021 में कितने बाघों की मृत्यु हुई है? सही आंसर है 126 बाघों की मृत्यु हुई है। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स कि ये वीडियो आपको पसंद आ रही होगी, तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और कमेंट कर फीडबैक बताएं कि यह वीडियो आपको कैसी लग रही है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, वैश्विक परिवार दिवस 2022 कब मनाया गया है? सही आंसर है 1 जनवरी को। तो 1 जनवरी को वैश्विक परिवार दिवस 2022 में सेलिब्रेट किया गया है। नेक्स्ट है, विश्व का सबसे तेज उड़ने वाले इलेक्ट्रिक प्लेन किस कंपनी ने बनाया है? सही आंसर है रोल्स रॉयल्स ने बनाया है। किस कंपनी ने Kochi metro rail limited K M R L को भारत की पहली बैटरी संचालित 23 इलेक्ट्रिक नौकाओं में से पहली नौका सौंप दी है? सही आंसर है कोचिन शिपयार्ड ने। नेक्स्ट है, भारतीय सेना ने कहाँ क्वांटम प्रयोगशाला की स्थापना की है? सही आंसर है मऊ यानी कि मध्य प्रदेश राज्य में।
नेक्स्ट है, world CEO winner of the year 2021 का पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर है किशोर येदम को। अगला क्वेश्चन है, सेंचुरियन जो कि दक्षिण अफ्रीका में स्थित है, तो सेंचुरियन में टेस्ट मैच जीतने वाला पहला एशियाई देश कौन सा बना है? तो पहला एशियाई देश भारत ही बना है फ्रेंड्स। नेक्स्ट है, अंडर 19 क्रिकेट एशिया कप 2021 कहाँ आयोजित हुआ है? सही आंसर है संयुक्त राज्य अमीरात में। अगला क्वेश्चन है, online travel company easy my trip dot com के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? सही आंसर है उपर्युक्त दोनों, यानी कि विजय राज और वरुण शर्मा। ये दोनों online travel company easy my trip dot com के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। विस्तारा एयरलाइन के नए मुख्य कार्यपालक अधिकारी कौन बने हैं? सही आंसर है विनोद कन्नन बने हैं। नेक्स्ट है, जिला स्तरीय सुशासन सूचकांक district level good governance index वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बना है? सही आंसर है जम्मू कश्मीर बना है। नेक्स्ट है, भारत के नए इस्पात सचिव कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है संजय कुमार सिंह नियुक्त हुए हैं। अगला क्वेश्चन है, किस कंपनी ने साढ़े बारह करोड़ डॉलर में अलिस इंडिया और ग्रीन इन्वेस्टमेंट्स में सौ फीसदी हिस्सेदारी खरीदी है? सही आंसर है टेक महिंद्रा ने। नेक्स्ट है, नई दिल्ली में आयोजित छियालीसवीं जीएसटी परिषद की बैठक की अध्यक्षता किसने की है? तो छियालीसवीं जीएसटी परिषद की बैठक की अध्यक्षता भारत के वर्तमान वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने की है। नेक्स्ट है, देश की पहली पेपरलेस हाईकोर्ट, पेपरलेस अदालत कौन सी बनी है? सही उत्तर है केरल हाईकोर्ट। तो केरल हाईकोर्ट देश की पहली पेपरलेस हाईकोर्ट बन गई है। अगला क्वेश्चन है friends, all India federation cup carrom tournament 2021 में महिला वर्ग का खिताब किसने जीता है? तो महिला वर्ग का खिताब रश्मि कुमारी ने जीता है। तो इस सेशन के प्रत्येक क्वेश्चन की क्वालिटी देखकर समझ सकते हैं फ्रेंड्स कि ये सेशन आपके एग्जाम के लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखना फ्रेंड्स। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, फ्लोरोना फ्लोरोना जिसे इन्फ्लुएंजा और कोरोना वायरस का दुर्लभ मिश्रण कहा जा रहा है, तो बताने हैं कि किस देश में इसका पहला मामला पाया गया है।
सही आंसर है इजराइल देश में। नेक्स्ट है, जम्मू और कश्मीर बैंक के नए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है बलदेव प्रकाश। नेक्स्ट है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने कौशल रोजगार निगम पोर्टल को लॉन्च किया है? सही उत्तर है हरियाणा राज्य के मुख्यमंत्री ने। नेक्स्ट है, तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम ओएनजीसी की पहली महिला चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर कौन बनी है? सही उत्तर है अलका मित्तल बनी है। नेक्स्ट है, कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का पता लगाने वाली भारत की पहली महिला टेस्ट किट का नाम क्या है? तो पहली महिला टेस्ट किट का नाम है ओमिश्योर। नेक्स्ट है, विश्व ब्रेल दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो विश्व ब्रेल दिवस 2022 4 जनवरी को मनाया गया है। नेक्स्ट, केंद्रीय आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने कहा हार्टफुलनेस इंटरनेशनल योग अकादमी की आधारशिला रखी है? सही आंसर है हैदराबाद में। कोरोना वायरस का नया वेरिएंट आईएचयू किस देश में पाया गया है? तो कोरोना वायरस का नया वेरिएंट आईएचयू फ्रांस देश में पाया गया है। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 450 करोड़ की लागत से बने महाराजा वीर विक्रम एयरपोर्ट के नए एकीकृत टर्मिनल का उद्घाटन कहाँ किया है? सही आंसर है अगरतला में। नेक्स्ट है, स्वच्छ भारत मिशन जो कि ग्रामीण है, तो ग्रामीण चरण टू कार्यक्रम के तहत 31 दिसंबर 2021 तक सबसे अधिक खुले में शौचमुक्त ओडीएफ प्लस गांवों की सूची में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? सही आंसर है तेलंगाना राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने दिसंबर 2021 में अब तक का सबसे अधिक कितने बिलियन डॉलर का निर्यात हासिल किया है? सही आंसर है सैंतीस पॉइंट दो नौ बिलियन डॉलर का। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है जी अशोक कुमार बने हैं। नेक्स्ट है, 3 जनवरी 2022 को देश की पहली महिला शिक्षक सावित्रीबाई ज्योतिराव फुले की कौन सी जयंती मनाई गई है? सही आंसर है एक सौ इक्यानवे जयंती। नेक्स्ट है, भारतीय रिजर्व बैंक के नए कार्यकारी निदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? नए कार्यकारी निदेशक, सही आंसर है उपर्युक्त दोनों, यानी कि दीपक कुमार और अजय कुमार चौधरी, ये दोनों भारतीय रिजर्व बैंक के नए कार्यकारी निदेशक नियुक्त हुए हैं। अगला क्वेश्चन है, तीन ट्रिलियन, तीन ट्रिलियन डॉलर मार्केट वैल्यू वाली दुनिया की पहली कंपनी कौन सी बनी है? सही आंसर है एप्पल कंपनी।
नेक्स्ट है, किस राज्य के गंजम जिले ने खुद को बाल विवाह मुक्त जिला घोषित किया है? सही आंसर है ओडिशा राज्य के गंजम जिले ने। नेक्स्ट है, लोसर महोत्सव किस राज्य या फिर यूनियन टेरिटरी में मनाया गया है? तो लोसर महोत्सव लद्दाख लद्दाख जो कि यूनियन टेरिटरी है, तो यहाँ पर लोसर महोत्सव मनाया गया है। नेक्स्ट है, देश का पहला एलपीजी युक्त और धुआं मुक्त राज्य कौन सा बना है? सही आंसर है हिमाचल प्रदेश राज्य। नेक्स्ट है, अकेले दक्षिणी ध्रुव पहुंचने वाली पहली भारतवंशी महिला कौन बनी है? सही आंसर है हरप्रीत चंडी बनी है। नेक्स्ट है, किस मंत्रालय के स्मार्ट सिटी मिशन ने smart city and academia towards action and research SAR कार्यक्रम शुरू किया है? तो इस कार्यक्रम को आवास एवं शहरी मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। अमेरिकी परमाणु वाहक की कमान संभालने वाली पहली महिला नौसेना कैप्टन कौन बनी है? सही आंसर है एमी बॉन्ड स्मेट बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, किस कंपनी ने साइबर हमलों से निपटने के लिए इजरायली सिक्योरिटी स्टार्टअप सिंप्लीफाई का अधिग्रहण किया है? सही आंसर है गूगल कंपनी ने। नेक्स्ट है, रामनाथ गोयनका पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर है जिसान ए लतीफ़ को। तो जिसान ए लतीफ़ को रामनाथ गोयनका पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र निरस्त्रीकरण सम्मेलन के लिए भारत के अस्थायी प्रतिनिधि कौन नियुक्त हुए हैं? सही आंसर है अनुपम रे नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट है, भारत में क्रिप्टो करेंसी पर नज़र रखने के लिए देश का पहला क्रिप्टो इंडेक्स आईसी फिफ्टीन को किसने लॉन्च किया है? सही उत्तर है क्रिप्टो वायर ने इसे लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2022 की क्या थीम लॉन्च की है? तो 2022 की थीम है सतत भविष्य के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी में एकीकृत दृष्टिकोण। नेक्स्ट है, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक 2022 को किसने लॉन्च किया है? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक 2022 को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट, विश्व युद्ध अनाथ दिवस कब मनाया गया है? विश्व युद्ध अनाथ दिवस 2022 कब मनाया गया है? सही आंसर है 6 जनवरी को मनाया गया है। नेक्स्ट है, स्वचालित उत्पादन नियंत्रण एजीसी परियोजना राष्ट्र को किसने समर्पित किया है?
सही आंसर है आर के सिंह ने इसे समर्पित किया है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2022 का आयोजन कहाँ होगा? सही आंसर है पुदुचेरी में होगा। भारतीय मूल के किस व्यक्ति को चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स द्वारा यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल का नया अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है अतुल केशव बने हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में सामाजिक कार्यकर्ता सिंधु ताई सपकाल का निधन हुआ है, तो बताने हैं कि इन्हें किस नाम से जाना जाता था? तो इन्हें अनाथों की माँ के नाम से जाना जाता था। किस देश के कृत्रिम सूरज ने 17 मिनट तक 7 करोड़ डिग्री सेल्सियस ऊर्जा निकालकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है? सही आंसर है चीन देश के। तो चीन देश के कृत्रिम सूरज ने 17 मिनट तक 7 करोड़ डिग्री सेल्सियस ऊर्जा निकालकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है। शंघाई सहयोग संगठन एससीओ के नए महासचिव कौन बने हैं? सही आंसर है झांग मिंग बने हैं। नेक्स्ट है, कहाँ की सरकार ने स्टूडेंट स्टार्टअप और इनोवेशन पॉलिसी 2.0 को लॉन्च किया है? सही उत्तर है गुजरात राज्य की सरकार ने। नेक्स्ट है, सुरक्षा परिषद की आतंकवाद निरोधी समिति सीटीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो सीटीसी के नए अध्यक्ष टी एस तिरुमूर्ति बने हैं। नेक्स्ट है, बहुराष्ट्रीय अभ्यास सी ड्रैगन 2022 किन छह देशों के बीच में आयोजित होगा? तो उन छह देशों का नाम है friends USA, Australia, Canada, Bharat, Japan और दक्षिण कोरिया। अगला क्वेश्चन है, अंक ज्योतिषी में पहली बार गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड और 2022 का पहला वर्ल्ड रिकॉर्ड किस भारतीय ने बनाया है? सही आंसर है जेसी चौधरी ने बनाया है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के नए मुख्य सचिव कौन बने हैं? सही आंसर है दुर्गा शंकर मिश्र बने हैं। अगला क्वेश्चन है, आरबीएल बैंक के नए एमडी एंड सीईओ कौन बने हैं? सही आंसर है राजीव आहूजा बने हैं। तो राजीव आहूजा आरबीएल बैंक के नए एमडी एंड सीईओ बने हैं। नेक्स्ट है, Atal ranking of institution on innovation achievements 2021 में किस आईआईटी संस्थान ने पहला स्थान हासिल किया है? तो इस सूची में पहला स्थान आईआईटी मद्रास ने हासिल किया है। अगला क्वेश्चन है, प्रताप सिंह राणे को किस राज्य सरकार द्वारा आजीवन कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया गया है? सही आंसर है गोवा की राज्य सरकार द्वारा। नेक्स्ट है, कृषि लागत और मूल्य आयोग सीएसीपी के फिर से अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है विजय पॉल शर्मा बने हैं। नेक्स्ट है, पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन ओपेक के नए महासचिव कौन बने हैं?
सही उत्तर है हैथम अल घीस बने हैं। नेक्स्ट है, भारत के पहले ओपन रॉक संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ हुआ है? सही उत्तर है हैदराबाद में हुआ है। नेक्स्ट है, टेस्ला कंपनी में कर्मचारी के रूप में नियुक्त होने वाले प्रथम भारतीय मूल के व्यक्ति कौन बने हैं? तो प्रथम भारतीय मूल के व्यक्ति अशोक अलुसामी बने हैं। अगला क्वेश्चन है, देश की पहली मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन को किसने लॉन्च किया है? सही उत्तर है खादी और ग्रामोद्योग आयोग ने। नेक्स्ट है, ई गवर्नेंस पर चौबीसवें राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ है? तो ई गवर्नेंस पर चौबीसवें राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन हैदराबाद में हुआ है। राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो इस सूची में शीर्ष पर उत्तर प्रदेश का स्थान है। नेक्स्ट है, बैंक ऑफ बड़ौदा द्वारा किस महिला क्रिकेटर को अपना ब्रांड एंडोर्सर बनाया गया है? तो बैंक ऑफ बड़ौदा द्वारा शेफाली वर्मा को अपना ब्रांड एंडोर्सर बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज कौन बनी है? सही आंसर है आयशा मलिक बनी है। बहुराष्ट्रीय नौसैनिक अभ्यास मिलन 2022 का आयोजन भारत के किस शहर में हुआ है? तो बहुराष्ट्रीय जो नौसैनिक अभ्यास है फ्रेंड्स मिलन 2022, इसका आयोजन विशाखापत्तनम में हुआ है। Gandhi's assassin the making of Nathuram Godse and his idea of India नामक पुस्तक को किसने लिखा है? तो इस पुस्तक को धीरेन्द्र झा के द्वारा लिखा गया है। देश की पहली वाटर टैक्सी सेवा कहाँ शुरू होने जा रही है? सही आंसर है मुंबई में। नेक्स्ट है, वीरेश कुमार भावरा किस राज्य के नए पुलिस महानिदेशक बने हैं? तो वीरेश कुमार भावरा पंजाब राज्य के नए पुलिस महानिदेशक बने हैं। प्रवासी भारतीय दिवस 2022 कब मनाया गया है? सही आंसर है 9 जनवरी को मनाया गया है। नेक्स्ट है, स्वास्थ्य बीमा खरीदने की आवश्यकता के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए बहाने छोड़ो टैक्स बचाओ नामक अभियान किसने शुरू किया है? सही आंसर है एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस ने। नेक्स्ट है, जम्मू कश्मीर में सेवा एवं पर्यटन उद्योग के विकास के लिए सरकार ने किस देश की कंपनी सेंचुरी फाइनेंशियल सर्विसेज के साथ समझौता किया है? सही उत्तर है संयुक्त राज्य अमीरात के साथ। नेक्स्ट है, ओमिक्रॉन वेरिएंट के बाद कोरोना वायरस का नया वेरिएंट डेल्टा क्रोन किस देश में पाया गया है? तो डेल्टा क्रोन साइप्रस देश में पाया गया है। जनवरी 2022 को भारतीय मानक ब्यूरो बीआईएस ने कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो भारतीय मानक ब्यूरो ने पचहत्तरवां स्थापना दिवस जनवरी 2022 में मनाया है।
केरल राज्य चलचित्र अकादमी का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? सही आंसर है रंजीत बालकृष्णन को। नौवां नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल 2022 कहाँ आयोजित हुआ है? सही उत्तर है गुवाहाटी में। असम राइफल्स उत्तर के बीसवें महानिरीक्षक कौन बने हैं? सही आंसर है विकास लखेरा बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, उनासीवें गोल्डन ग्लोब अवार्ड से किसे बेस्ट एक्टर इन ड्रामा से सम्मानित किया गया है? सही आंसर है विल स्मिथ को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई अवसंरचना निवेश बैंक ए आई आई बी के नए उपाध्यक्ष वाइस प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो एशियाई अवसंरचना निवेश बैंक के उपाध्यक्ष उर्जित पटेल बने हैं। नेक्स्ट है, भारत के तिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? सही आंसर है भारत सुब्रमण्यम। नेक्स्ट है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022-23 की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? सही आंसर है मध्य प्रदेश राज्य करेगा। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में पीएम नरेंद्र मोदी के नाम पर नरेंद्र मोदी मार्ग सड़क का उद्घाटन हुआ है? तो इस सड़क का उद्घाटन सिक्किम राज्य में हुआ है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने मैनपुरी सैनिक स्कूल का नाम किसके नाम पर रखने की घोषणा की है? तो इस स्कूल का नाम जनरल बिपिन रावत के नाम पर रखने की उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने घोषणा की है। विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप 2021 का खिताब किसने जीता है? तो विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप 2021 का खिताब नोदिरबेक अब्दुसत्तोरोव ने जीता है। प्रधानमंत्री ने हर साल किस दिन वीर बाल दिवस मनाने की घोषणा की है? सही आंसर है 26 दिसंबर को। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन ने किस राज्य में निरामय परियोजना को लॉन्च किया है? सही उत्तर है असम। नेक्स्ट है, किस राज्य की सरकार ने कर्मचारियों की सेवानिवृत्ति आयु 60 वर्ष से बढ़ाकर बासठ वर्ष कर दी है? सही उत्तर है आंध्र प्रदेश की राज्य सरकार ने। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की 19वीं बैठक की अध्यक्षता किसने की है? सही आंसर है भूपेंद्र यादव ने की है। नेक्स्ट है, गुजरात के केवड़िया रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर नया नाम क्या हो गया है? तो केवड़िया रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर एकता नगर रेलवे स्टेशन अब हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईआईटी मद्रास के नए निदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है प्रो वी कामकोटी बने हैं। यूएस 25 सेंट सिक्के पर अंकित होने वाली पहली अश्वेत महिला कौन बनी है? तो पहली अश्वेत महिला माया एंजेलो बनी है। नेक्स्ट है, 2022 Melbourne Somerset tennis tournament का खिताब किसने जीता है? सही आंसर है राफेल नडाल ने जीता है।
नेक्स्ट है, गोल्डन ग्लोब पुरस्कार जीतने वाले पहले दक्षिण कोरियाई अभिनेता कौन बने हैं? तो पहले दक्षिण कोरियाई अभिनेता ओह यंग सू बने हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मानव तस्करी जागरूकता दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो इसे 11 जनवरी को सेलिब्रेट किया गया है। नेक्स्ट है, महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए लीजेंड्स लीग क्रिकेट एलएलसी ने किस महिला क्रिकेटर को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो ब्रांड एम्बेसडर के रूप में झूलन गोस्वामी को नियुक्त किया है। अगला क्वेश्चन है friends, Ratan N Tata authorised biography नामक पुस्तक को किसने लिखा है? सही आंसर है डॉक्टर थॉमस मैथ्यू ने लिखा है। प्रतिष्ठित भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इस पुरस्कार से हर्षाली मल्होत्रा को सम्मानित किया गया है। ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट 2022 को किसने जारी किया है? तो इस रिपोर्ट को विश्व आर्थिक मंच वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी किया गया है। रेल यात्रियों के खोए हुए सामान को ट्रैक करने के लिए भारतीय रेलवे ने किस मिशन को लॉन्च किया है? तो भारतीय रेलवे ने मिशन अमानत मिशन अमानत को लॉन्च किया है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ के नए मुख्य अर्थशास्त्री कौन बने हैं? सही आंसर है पियरे ओलिवियर गौरिंचंस बने हैं। भारत का पहला डेली हब कहाँ स्थापित किया जाएगा? सही आंसर है गुरुग्राम यानी कि हरियाणा राज्य में इसे स्थापित किया जाएगा। किस भारतीय कंपनी ने न्यूयॉर्क की लग्जरी होटल मैंडारिन ओरिएंटल में तिहत्तर पॉइंट तीन सात प्रतिशत हिस्सेदारी खरीदी है? सही आंसर है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने। जल मेट्रो परियोजना वाला भारत का पहला शहर कौन सा बना है? तो जल मेट्रो परियोजना वाला भारत का पहला शहर कोची बना है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय युवा दिवस 2022 जो कि स्वामी विवेकानंद की जयंती पर मनाया जाता है, तो बताना है कि कब मनाया गया है। सही आंसर है 12 जनवरी को इसे मनाया गया है। नीदरलैंड के चौथी बार प्रधानमंत्री कौन बने हैं? सही आंसर है मार्क रूटे बने हैं। विद्युत ऊर्जा कंपनी अडानी पावर के नए सीईओ कौन बने हैं? सही आंसर है शेर सिंह बी खयालिया बने हैं। प्रधानमंत्री सुरक्षा चौक मामले की जांच समिति की अध्यक्ष कौन बनी हैं? सही आंसर है इंदु मल्होत्रा बनी हैं।
भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसरो के नए अध्यक्ष एस सोमनाथ बने हैं। नेक्स्ट है, दुनिया में पहली बार किस इंसान में सुअर का दिल ट्रांसप्लांट हुआ है? सही आंसर है डेविड बेनेट में। Man portable anti tank guided missile का सफलतापूर्वक परीक्षण किसने किया है? सही आंसर है डीआरडीओ ने इसका परीक्षण किया है। आईपीएल 2022 की टाइटल प्रायोजक कंपनी कौन सी बनी है? सही उत्तर है टाटा बनी है। नेक्स्ट है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 की रैंकिंग में भारत किस स्थान पर रहा है? सही आंसर है तिरासीवें स्थान पर। नेक्स्ट है, कजाखस्तान के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? सही उत्तर है अली खान बने हैं। किस राज्य की सरकार ने सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे अभ्यर्थियों के लिए अधिकतम उम्र सीमा 32 साल से बढ़ाकर 38 साल कर दी है? सही उत्तर है ओडिशा राज्य की सरकार ने। नेक्स्ट है, ऑनलाइन बीमा प्लेटफॉर्म रिन्यू बाई के पहले ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो रिन्यू बाई के पहले ब्रांड एम्बेसडर राजकुमार राव बने हैं। Indomitable a working woman's notes on life work and leadership नामक पुस्तक को किसने लिखी है? तो इस पुस्तक को अरुंधति भट्टाचार्य जी के द्वारा लिखा गया है। लोहरी महोत्सव 2022 किस राज्य में मनाया गया है? तो लोहरी महोत्सव 2022 का आयोजन पंजाब राज्य में किया गया है। किस देश में तैयार दुनिया का सबसे भारी सुपरसोनिक लड़ाकू विमान White Swan T U one sixty M bomber ने पहली उड़ान पहली उड़ान भरी है? सही आंसर है रूस देश में। तो रूस देश में तैयार दुनिया का सबसे भारी सुपरसोनिक लड़ाकू विमान White Swan T U one sixty M bomber ने पहली उड़ान भरी है। कोरोना वायरस के बारे में सटीक जानकारी उपलब्ध कराने के लिए कोवा सी एच डी ऐप को किसने लॉन्च किया है? तो इस ऐप को बनवारी लाल पुरोहित ने लॉन्च किया है। भारत को ब्रह्मोस मिसाइल के लिए पहला विदेशी ऑर्डर किस देश से मिला है? तो पहला विदेशी ऑर्डर फिलीपींस देश से मिला है। दुनिया का सबसे उम्रदराज स्थलीय जीव कौन सा बना है? सही आंसर है जोनाथन कछुआ। नेक्स्ट है, वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 के अनुसार पिछले दो वर्षों में देश के कुल वन और वृक्षों से भरे क्षेत्र में कितने वर्ग किलोमीटर की बढ़ोतरी हुई है? तो इसमें बाईस सौ इकसठ वर्ग किलोमीटर की बढ़ोतरी हुई है। 15 से 18 वर्ष की आयु के सभी बच्चों का टीकाकरण करने वाला देश का पहला राज्य या फिर यूनियन टेरिटरी कौन सा है? सही आंसर है Lakshadweep. Ujjivan small finance bank के नए एमडी एंड सीईओ कौन बने हैं? सही आंसर है इतीरा डेविस बने हैं।
भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद आईसीएचआर के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है रघुवेंद्र तनवर बने हैं। नेक्स्ट है, कचाई लेमन फेस्टिवल 2022 कहाँ मनाया गया है? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सही आंसर है मणिपुर राज्य में इसे मनाया गया है। सशस्त्र सेना वयोवृद्ध दिवस 2022 कब मनाया गया है? सही आंसर है 14 जनवरी को इसे मनाया गया है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सर्जियो मत्तारेला किस देश के फिर से राष्ट्रपति बने हैं? सही आंसर है इटली देश के बने हैं। टेनिस टूर्नामेंट ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो इसमें पुरुष एकल का खिताब राफेल नडाल ने जीता है। किस राज्य की सरकार ने कन्याओं तथा महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए पंख अभियान की शुरुआत की है? तो पंख अभियान की शुरुआत मध्य प्रदेश राज्य की सरकार ने की है। 31 जनवरी 2022 को राष्ट्रीय महिला आयोग का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया है? सही आंसर है तीसवां। तो 31 जनवरी 2022 को राष्ट्रीय महिला आयोग का तीसवां स्थापना दिवस मनाया गया है। विश्व कुष्ठ दिवस 2022 कब मनाया गया है? सही आंसर है 30 जनवरी 2022 को। किस देश ने मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल हवासोंग 12 का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? सही आंसर है उत्तर कोरिया। स्पितुक गोस्टर फेस्टिवल 2022 कहाँ मनाया गया है? तो इस फेस्टिवल को लद्दाख में मनाया गया है। भारत के सबसे बड़े online skill gaming platform games 24/7 rummy circle के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो रमी सर्कल के नए ब्रांड एम्बेसडर ऋतिक रोशन बने हैं। 150 गांवों को उत्कृष्टता के गांवों में बदलने के लिए केंद्र सरकार ने किस देश के साथ समझौता किया है? सही आंसर है इजराइल देश के साथ। फियरलेस गवर्नेंस नामक पुस्तक को किसने लिखा है? सही आंसर है डॉक्टर किरण बेदी ने लिखा है। होंडुरास की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? सही आंसर है सियोमारा कास्त्रो बनी है। अगला क्वेश्चन है, संसद में बजट 2022-23 किसने पेश किया है? तो बजट 2022-23 निर्मला सीतारमण जी के द्वारा पेश किया गया है। भारत का पहला भूवैज्ञानिक पार्क किस राज्य में बनाया जाएगा? सही आंसर है जबलपुर, मध्य प्रदेश में। देश का पहला स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न कौन सी टीम बनी है? कौन सी आईपीएल टीम बनी है? सही आंसर है चेन्नई सुपर किंग्स।
आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 किसके द्वारा संसद में पेश किया गया है? सही आंसर है निर्मला सीतारमण जी के द्वारा। बैडमिंटन टूर्नामेंट ओडिशा ओपन 2022 का खिताब जीतने वाली सबसे कम उम्र की भारतीय कौन बनी है? तो सबसे कम उम्र की भारतीय उन्नति हुड्डा बनी है। भारतीय तटरक्षक बल आईसीजी ने 1 फरवरी 2022 को अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? सही आंसर है छियालीसवां। World Games athlete of the year पुरस्कार 2021 जीतने वाले पहले भारतीय पुरुष खिलाड़ी कौन बने हैं? सही आंसर है पी आर श्रीजेश बने हैं। भारत ओमान की ज्वाइंट मिलिट्री कॉरपोरेशन की दसवीं बैठक कहाँ आयोजित की गई है? सही आंसर है नई दिल्ली में। विश्व उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर है 30 जनवरी 2022 को। एच ई एंटोनियो कोस्टा किस देश के फिर से प्रधानमंत्री चुने गए हैं? सही आंसर है पुर्तगाल देश के। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, रक्षा खुफिया एजेंसी के नए प्रमुख कौन बने हैं? सही उत्तर है जी ए वी रेड्डी बने हैं। बजट 2022-23 में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने क्रिप्टो करेंसी पर कितने प्रतिशत टैक्स लगाने की घोषणा की है? सही आंसर है थर्टी परसेंट। थल सेना के उत्तरी कमान के नए कमांडिंग इन चीफ कौन नियुक्त हुए हैं? सही उत्तर है Upendra Dwivedi. Badminton tournament Odisha open 2022 पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? सही आंसर है किरण जॉर्ज ने जीता है। अगला क्वेश्चन है, नागरिकों को बेहतर सेवाएं प्रदान करने के लिए किस राज्य की सरकार ने एपी सेवा 2.0 पोर्टल को लॉन्च किया है? तो इसे आंध्र प्रदेश राज्य की सरकार ने लॉन्च किया है। एसबीआई ने सौर ऊर्जा परियोजनाओं के वित्त पोषण के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया है? सही आंसर है टाटा पावर सोलर सिस्टम के साथ। लखनऊ आईपीएल टीम का नया नाम क्या होगा? तो लखनऊ आईपीएल टीम का नया नाम लखनऊ सुपर जॉइंट्स होगा। विश्व आर्द्र भूमि दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो इसे 2 फरवरी को मनाया गया है। सेहत योजना के तहत दवाओं की होम डिलीवरी किस मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई है? तो इसे रक्षा मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है और अभी वर्तमान में रक्षा मंत्रालय राजनाथ सिंह के पास है। राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिकी एवं सूचना टेक्नोलॉजी संस्थान N I E L I T के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है मदन मोहन त्रिपाठी बने हैं। नेक्स्ट है, विश्व की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली flying boat the Jet zero emission को कहाँ लॉन्च किया जाएगा? तो इसे दुबई में लॉन्च किया जाएगा, यूएई में।
दो फरवरी 2022 को विश्व आर्द्रभूमि दिवस पर भारत के किन दो वन्यजीव अभयारण्य को रामसर साइट्स में शामिल किया गया है? सही आंसर है उपर्युक्त दोनों, यानी कि खिजड़िया वन्यजीव अभयारण्य और बखीरा वन्यजीव अभयारण्य जो कि उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित हैं। तो इन दोनों अभयारण्य को रामसर साइट्स में शामिल किया गया है। डीआरडीओ के रक्षा अनुसंधान और विकास प्रयोगशाला के नए निदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है श्रीनिवास मूर्ति बने हैं। केंद्रीय बजट 2022-23 में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने अगले तीन वर्षों में कितनी वंदे भारत ट्रेनें विकसित करने का ऐलान किया है? सही आंसर है 400। अगला क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना ने स्कॉर्पियन पनडुब्बी वागिर का परीक्षण शुरू किया है, तो बताना है कि इस पनडुब्बी का निर्माण किसने किया है? सही उत्तर है Mazagon dock ship builders limited, जो कि मुंबई में स्थित है, तो इसने इस पनडुब्बी का निर्माण किया है। शतरंज टूर्नामेंट टाटा स्टील चैलेंजर्स 2022 का खिताब किसने जीता है? सही उत्तर है अर्जुन एरिगेसी ने जीता है। विश्व इस्पात संगठन द्वारा जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार विश्व में इस्पात का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन बना है? सही आंसर है चीन देश बना है। तोरग्या महोत्सव 2022 कहाँ मनाया गया है? सही उत्तर है अरुणाचल प्रदेश में इसे मनाया गया है। 2 फरवरी 2022 में देश की पहली स्वास्थ्य मंत्री अमृत कौर की कौन सी जयंती मनाई गई है? सही आंसर है 133वीं जयंती मनाई गई है। भारत की नई लेखा महानियंत्रक कौन बनी है? सही आंसर है सोनाली सिंह बने हैं। नेक्स्ट है, चिल्का डेवलपमेंट अथॉरिटी सीडीए द्वारा जारी वार्षिक सर्वेक्षण 2021 के अनुसार भारत में अब कितने प्रतिशत घासों का हिस्सा चिल्का झील में है? तो 33% है। नेक्स्ट है, चौबीसवें शीतकालीन ओलंपिक खेल 2022 का आयोजन कहाँ शुरू हुआ है? तो इस खेल का आयोजन बीजिंग यानी कि चीन की राजधानी में शुरू हुआ है। विश्व कैंसर दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो विश्व कैंसर दिवस 2022 4 फरवरी को मनाया गया है। ग्रामीण क्षेत्रों की सफाई स्वच्छता के लिए क्लैप अभियान को किस राज्य की सरकार ने शुरू किया है? तो इसे आंध्र प्रदेश राज्य की सरकार ने शुरू किया है। भारतीय दिवाला एवं ऋण शोधन अक्षमता बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है रवि मित्तल बने हैं।
Laureus world breakthrough of the year 2022 पुरस्कार के लिए किस भारतीय खिलाड़ी का नाम नामांकित किया गया है? सही आंसर है नीरज चोपड़ा, जो कि भाला फेंक खेल से संबंधित हैं। ब्रांड फाइनेंस द्वारा जारी ब्रांड वैल्यूएशन रिपोर्ट 2021 में किस भारतीय कंपनी को सबसे मूल्यवान बीमा ब्रांड में दसवां स्थान मिला है? सही आंसर है लाइफ इंश्योरेंस कंपनी, जो कि भारत देश की है। अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर है 4 फरवरी को। नेक्स्ट है, फरवरी 2022 में the class of 2006 sneak peek into the misadventures of the great Indian engineering life 2006 नामक पुस्तक लॉन्च हुई है, तो बताने कि इस पुस्तक को किसने लिखा है? सही आंसर है आकाश कंसल ने लिखा है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है एम जगदीश कुमार बने हैं। देश के तीसरे बॉर्डर हाट का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? सही आंसर है त्रिपुरा राज्य में किया गया है। प्री प्राइमरी छात्रों के लिए खुले मैदानों में कक्षाएं आयोजित करने के लिए पराय शिक्षालय यानी कि पड़ोस स्कूल को कौन सा राज्य शुरू करेगा? तो इसे पश्चिम बंगाल राज्य की सरकार शुरू करेगा। गणतंत्र दिवस परेड में किस राज्य की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी चुना गया है? सही आंसर है उत्तर प्रदेश राज्य की। अगला क्वेश्चन है friends, ICC spirit of cricket award 2021 किस क्रिकेटर ने जीता है? सही आंसर है डेरिल मिशेल ने जीता है। नेक्स्ट है, भारत का पहला अन्य क्षेत्र आधारित संरक्षण उपाय किसे घोषित किया गया है? सही उत्तर है अरावली जैव विविधता पार्क को, जो कि गुरुग्राम में स्थित है। भारत के सबसे शक्तिशाली सुपर Computer परम प्रवेगा को कौन से राष्ट्रीय संस्थान में स्थापित किया गया है? तो इसे भारतीय विज्ञान संस्थान आईआईएससी बेंगलुरु में स्थापित किया गया है। भूमिहीन मजदूरों के लिए राजीव गांधी ग्रामीण कृषि मजदूर न्याय योजना को किस राज्य में शुरू किया गया है? तो इसे छत्तीसगढ़ राज्य में शुरू किया गया है। संस्कृति, शांति और अहिंसा को बढ़ावा देने के लिए वर्ल्ड इंटरफेथ हार्मनी वीक 2022 कब से कब तक मनाया जाएगा? तो इसे 1 से 7 फरवरी तक मनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, भारतीय एथलीट नीरज चोपड़ा की लघु जीवनी पर लिखी पुस्तक गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा के लेखक कौन हैं? तो इस बुक के लेखक हैं नवदीप सिंह गिल हैं। राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद एनसीईआरटी के नए निदेशक कौन बने हैं? सही उत्तर है दिनेश प्रसाद सकलानी।
नेक्स्ट है, इंडिया प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट 2021 की रिपोर्ट के अनुसार पत्रकारों पर सबसे ज़्यादा हमले किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में हुए हैं? सही आंसर है जम्मू कश्मीर में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सेना ने कोंकस एम एंटी टैंक मिसाइलों के निर्माण और आपूर्ति के लिए किस भारतीय कंपनी के साथ 3131.82 करोड़ रुपए में समझौता किया है? तो उस कंपनी का नाम है भारत डायनेमिक्स लिमिटेड यानी कि बीडीएल। इंडिगो एयरलाइन के नए प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है राहुल भाटिया बने हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, 6 फरवरी 2022 को प्रसिद्ध गायिका लता मंगेशकर का 92 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। तो बता रहे हैं कि इनको किस वर्ष भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? तो लता मंगेशकर जी को भारत रत्न पुरस्कार से 2001 में सम्मानित किया गया था। किस देश के साथ खेलकर भारतीय क्रिकेट टीम 1000 वनडे मैच खेलने वाली पहली विश्व की पहली टीम बन गई है? विश्व की पहली टीम बन गई है। सही आंसर है वेस्ट इंडीज। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 11वीं सदी के भक्ति संत श्री रामानुजाचार्य की 216 फीट ऊंची मूर्ति स्टैच्यू ऑफ इक्वलिटी का उद्घाटन कहाँ किया है? तो इसका उद्घाटन हैदराबाद में किया गया है। अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता है? तो इस खिताब को भारत देश ने ही जीता है। Centre for monitoring Indian economy की रिपोर्ट के अनुसार जनवरी 2022 में भारत में बेरोजगारी दर कितनी दर्ज की गई है? सही आंसर है 6.57%। अगला क्वेश्चन है, देश की सबसे बड़ी वाहन निर्माता कंपनी सुजुकी मोटर ने सुजुकी इनोवेशन सेंटर स्थापित करने के लिए किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी के साथ समझौता किया है? सही आंसर है आईआईटी हैदराबाद के साथ। अगला क्वेश्चन है, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय जेएनयू की पहली महिला कुलपति कौन बनी है? सही आंसर है शांति श्री धुलीपुड़ी बनी है। केंद्र सरकार ने शिवपुरी, जो कि मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है, तो शिवपुरी का नाम बदलकर नया नाम क्या कर दिया है? सही आंसर है कुंडेश्वर धाम कर दिया है। महिलाओं के लिए शून्य सहिष्णुता का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो इसे 6 फरवरी को मनाया गया है। कोविड 19 डीएनए वैक्सीन लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? सही आंसर है भारत देश बना है।
Football tournament Africa cup of nations 2021 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर है सेनेगल ने जीता है। विकलांग व्यक्तियों के लिए भारत का पहला एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित जॉब प्लेटफॉर्म स्वराजबिलिटी को किस संस्था ने लॉन्च किया है? सही आंसर है भारत, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी हैदराबाद ने इसे लॉन्च किया है। फोर्ब्स द्वारा जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति गौतम अडानी बन गए हैं। नेक्स्ट है, एशियाई विकास बैंक एडीबी द्वारा जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार इसने 2021 में भारत को रिकॉर्ड कितना ऋण प्रदान किया है? सही आंसर है 4.6 बिलियन अमेरिकी डॉलर। अगला क्वेश्चन है, ब्लूम्सबरी इंडिया द्वारा प्रकाशित India that is Bharat coloniality civilisation constitution नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? सही आंसर है जे साई दीपक हैं। फुटवियर कंपनी बाटा इंडिया की नई ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? सही आंसर है दिशा पटानी बनी है। अगला क्वेश्चन है, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के नए निदेशक कौन बने हैं? सही उत्तर है डॉक्टर उन्नी कृष्णन नायर बने हैं। डिजिटल दुनिया में लोगों को जागरूक करने के लिए सुरक्षित इंटरनेट दिवस 2022 कब मनाया गया है? सही उत्तर है 8 फरवरी को मनाया गया है। सेल्सफोर्स द्वारा जारी ग्लोबल डिजिटल स्किल्स सूचकांक 2022 में भारत को 100 में से कितने अंक मिले हैं? तो भारत को 100 में से तिरसठ अंक प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट है, टेनिस टूर्नामेंट टाटा ओपन 2022 पुरुष युगल का खिताब किसने जीता है? सही आंसर है रामकुमार रामनाथन और रोहन बोपन्ना ने इसे जीता है। महिलाओं के खिलाफ उत्पीड़न और अत्याचार को रोकने के लिए आत्मरक्षा प्रशिक्षण कार्यक्रम ओबाव कला को किस राज्य ने शुरू किया है? तो इसे कर्नाटक राज्य की सरकार ने शुरू किया है। भारत में दुनिया का सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान इंद्रधनुष 4.0 को किसने लॉन्च किया है? सही उत्तर है मनसुख मंडाविया ने इसे लॉन्च किया है, जिनके पास स्वास्थ्य मंत्रालय है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, फुटबॉल टूर्नामेंट एएफसी महिला एशिया कप भारत 2022 का खिताब किस देश की टीम ने जीता है? तो इसे चीन देश की टीम ने जीता है।
मॉर्टन बॉर्डस्को किस देश के नए रक्षा मंत्री बने हैं? सही आंसर है डेनमार्क देश के। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? सही आंसर है अक्षय कुमार बने हैं। तो अक्षय कुमार उत्तराखंड राज्य के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। 8 फरवरी 2022 को भारत के तीसरे राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन की कौन सी जयंती मनाई गई है? सही आंसर है 125वीं जयंती। दवा निर्माता कंपनी फाइजर इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो फाइजर इंडिया के नए अध्यक्ष प्रदीप शाह बने हैं। मानव तस्करी को रोकने के लिए ऑपरेशन आहट को किसने शुरू किया है? सही आंसर है रेलवे सुरक्षा बल ने इसे शुरू किया है, यानी कि आरपीएफ ने। बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक 2022 में पहला स्वर्ण पदक किस खिलाड़ी ने जीता है? तो पहला स्वर्ण पदक थेरेसी जोहांग ने जीता है और ये नॉर्वे देश के हैं। कृषि एवं किसान कल्याण विभाग में नए कृषि सचिव कौन बनेंगे? तो नए कृषि सचिव मनोज आहूजा बनेंगे। कंचोत पर्व किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में मनाया गया है? सही आंसर है जम्मू कश्मीर, जो कि केंद्र शासित प्रदेश है और यहाँ पर कंचोत पर्व मनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, चक्रवात बत्सीराई ने किस देश को प्रभावित किया है? सही आंसर है मेडागास्कर देश को। तो चक्रवात बत्सीराई ने मेडागास्कर देश को प्रभावित किया है। राष्ट्रीय एकल खिड़की प्रणाली के साथ एकीकृत होने वाला देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बना है? तो देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर बना है। बिजली वितरण में जटिल समस्याओं को हल करने के लिए हैकथॉन प्रतियोगिता पावरथॉन 2022 को किसने लॉन्च किया है? तो इसे आर के सिंह के द्वारा लॉन्च किया गया है और आर के सिंह विद्युत मंत्री हैं। दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहाँ बनेगा? तो दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम जयपुर में बनेगा, जो कि भारत देश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एंड आज के सेशन की लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 250। केरल राज्य ने स्वच्छ ऊर्जा तकनीक विकसित करने के लिए किस कंपनी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? उस कंपनी का नाम है सोशल अल्फा, जो कि बेंगलुरु का है। तो इस सेशन में हमने फ्रेंड्स 250 क्वेश्चंस कवर कर लिए हैं जनवरी और फरवरी मंथ के। तो अगला जो 250 है नेक्स्ट पार्ट में कवर करने वाले हैं, तो आप उसे ज़रूर देखना। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक कर दें और अपना फीडबैक जरूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and wish you all the best.